और यहां से आइए आपको लिए चलेंगे, इंदौर की कुछ खबरें दिखाएंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत जोड़ो जो दरअसल भारत प्रवासी भारतीय जो सम्मेलन है, सतवां प्रवासी भारतीय सम्मेलन है, उसमें एग्जीबिशन का दौरा किया है। ये तस्वीरें आपको, ये जो तस्वीरें हैं आप वहां की देख रहे हैं। प्रवासी भारतीय सम्मेलन में जो एग्जीबिशन है उसका दौरा किया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। ये तमाम तारीखों के साथ में 21 अक्टूबर 1943 और आज़ाद हिंद फौज, किस तरह से भारत का एक जो पूरा इतिहास है उसको उसको उकेरती हुई ये प्रदर्शनी है और प्रधानमंत्री बहुत गौर से इसका विश्लेषण कर रहे हैं। साथ ही साथ जो प्रवासी भारतीय हैं उनका जो योगदान रहा है उसका भी उल्लेख किया गया है। ये ऑडियो विजुअल प्रदर्शनी है। तो कई मायनों में ये जो प्रवासी भारतीय सम्मेलन है वो ख़ास है और जो इस तरह की जो प्रदर्शनी है वो दरअसल लोगों को का ज्ञान वर्धित करने वाली है, बताने वाली है कि इस तरह से जो भारत का इतिहास रहा है। क्योंकि प्रधानमंत्री ने जिस तरह से कहा कि ये जो जो अमृत काल है, इस वक्त का में ये ऐसे दौर में प्रवासी भारतीय सम्मेलन का होना अपने आप में उस महत्व को दर्शाता है। और जब भारत आत्मनिर्भर बनने की कोशिश कर रहा है, जब भारत अमृत काल में अपनी आ, अपने को सुदृढ़ बनाने की कोशिश में में एक लक्ष्य के साथ आगे बढ़ रहा है, तो वो ऐसे समय में जो प्रवासी भारतीय हैं वो भारत के विजन को पूरी दुनिया में जोड़ेंगे, इस लेकर जाएंगे, इस बात का विश्वास जताया प्रधानमंत्री ने। तो प्रवासी भारतीय दिवस के अवसर पर जो ये सम्मेलन है उसमें जो प्रदर्शनी है, ऑडियो विजुअल प्रदर्शनी है, उसका प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और साथ में जो और अतिथि हैं वो अवलोकन कर रहे हैं। भारत के इतिहास को दर्शाती ये प्रदर्शनी, भारत के नेतृत्व को दर्शाती ये प्रदर्शनी, जिस तरह से विज्ञान के क्षेत्र में अग्रणी हुआ है भारत, जो तमाम जो भारत की सफलताएं रही हैं, उपलब्धताएं रही हैं, उपलब्धियां रही हैं दरअसल, वो उन सबको दर्शा रही है ये प्रदर्शनी। विविध क्षेत्रों में जो भारत की अभी तक यात्रा रही है उसके बारे में दर्शाती है ये प्रदर्शनी।
तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस प्रदर्शनी का अवलोकन करते हुए, प्रदर्शनी कई मायनों में खास है। ये ऑडियो विजुअल प्रदर्शनी आप देख रहे हैं, अपने आप में बेहद सशक्त और आ, तमाम जो भारतीय इतिहास है, भारतीय दर्शन है, उसको दर्शाती हुई, साथ ही साथ जो भारतीय भारत की उपलब्धियां हैं इतने वर्षों में उसके बारे में बताती हुई, आज़ाद हिंद के बारे में बताती हुई, सुभाष चंद्र बोस के बारे में के, के बारे में दर्शाती हुई प्रदर्शनी, प्रधानमंत्री गौर से उसको देखते हुए भारत की आज़ादी के जो रणबांकुरे हैं उनसे जुड़ी हुई तमाम कहानियां इस प्रदर्शनी में बताई गई हैं। जो भारत तकनीक और विज्ञान के क्षेत्र में लगातार कदम आगे बढ़ा रहा है उस विषय में भी ये स्पेस सेक्टर में किस तरह से आगे बढ़ रहा है उसके विषय में तमाम जो जानकारियां हैं वो इस प्रदर्शनी में रखी गई हैं और प्रधानमंत्री उसको देख रहे हैं, उसका अवलोकन कर रहे हैं।